नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? आप सभी ने सुना ही होगा कि कोरोना का प्रभाव फिर से ज़ोर पकड़ रहा है, इसलिए आप सभी बच्चों को अब सैनिक बनना है और रक्षा करनी है अपनी और अपने घर वालों की। घर से बाहर निकलते हुए सभी को मास्क लगाने के लिए कहें और समय-समय पर अपने हाथों को साबुन व पानी से धोते रहने के लिए याद दिलाते रहें। जितनी आप सुरक्षा करेंगे उतना ही कोरोना से बचे रहेंगे। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। आज दिन है वीरवार और तारीख है 19 नवंबर 2020। WORKSHEET NO. है 112, जो आपकी हिंदी की वर्कशीट है और यह पाठ स्वतंत्रता की ओर से ली गई है। अब तक आप बच्चों ने ये पाठ बहुत अच्छे से पढ़ लिया होगा, लेकिन जिन्होंने नहीं पढ़ा वो आज ज़रूर पढ़ लें। आज हम इस पाठ पर ही कुछ और अभ्यास का काम करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, आपने पाठ स्वतंत्रता की ओर पढ़ा और इस पाठ से बहुत कुछ सीखा। तो आइए अब हम इस पाठ को दोहरा लेते हैं। प्रश्न नंबर एक, निम्नलिखित वाक्यों में आए गहरे रंग के शब्दों के विलोम शब्दों का प्रयोग करते हुए नए वाक्य बनाइए। तो इस प्रश्न में आपको दो बातें जो ध्यान में देनी है कि गहरे रंग के शब्दों का विलोम शब्द ढूंढना है और उनको वाक्यों में प्रयोग करना है, नए वाक्य बनाने हैं। तो पहला वाक्य पढ़ते हैं, मैं तो कमज़ोर हो जाऊंगा। अब यहाँ पर गहरे नीले रंग से लिखा हुआ है कमज़ोर, तो आपका सबसे पहला काम है कमज़ोर का विलोम शब्द ढूंढना, यानी कि कमज़ोर का उल्टा। तो क्या होता है कमज़ोर का उल्टा? अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है। कमज़ोर का उल्टा है ताकतवर। तो अब दूसरा काम क्या हुआ कि आपको कमज़ोर का उल्टा ताकतवर, यानी कि ताकतवर शब्द का एक नया वाक्य बनाना है। तो जब आप कॉपी में करेंगे तो इस गहरे नीले शब्द को अलग से लिखने के बाद उसका विलोम शब्द लिखेंगे और उसके बाद उसको वाक्य में प्रयोग करेंगे। अगला वाक्य, मैं नौ साल का हूँ परंतु आपसे तेज दौड़ सकता हूँ। तो बताइए क्या है तेज का विलोम शब्द? तीसरा वाक्य, यह तो सरासर अन्याय है। आपने कुछ दिन पहले ही पढ़ा है अन्याय का विलोम शब्द। क्या होता है अन्याय का विलोम शब्द? न्याय। तो अगर मुझे न्याय पर वाक्य बनाना हो तो क्या हो सकता है वाक्य?
राजा अकबर न्यायप्रिय थे, है ना? या फिर राजा अकबर सही न्याय करते थे। चलिए, चौथा वाक्य है, धनी बहुत सवाल पूछता है। तो यहाँ पर शब्द है सवाल। सवाल का विपरीत या सवाल का विलोम शब्द आपको बताना है। सवाल का क्या होता है विलोम शब्द? जवाब। बच्चे वर्कशीट के प्रश्नों का या वर्कशीट के सवालों का जवाब लिखते हैं। ठीक है, बन गया ना वाक्य? कितना आसान भी है। तो चलिए, आपको अपने वाक्य अपने आप बनाने हैं। अब आते हैं प्रश्न नंबर दो पर। बच्चों, क्या आपने नीचे दिए गए फलों में लिखे शब्दों में से सर्वनाम शब्द छांट कर उनमें रंग भरना चाहोगे? तो आइए अब इन्हीं सर्वनाम शब्दों के वाक्य को वाक्यों में प्रयोग करने की कोशिश करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि नीचे एक पेड़ बना हुआ है और इस पेड़ पर पाँच फल बने हुए हैं। आपको इन फलों में से सिर्फ सर्वनाम शब्दों को छांटना है और उन सर्वनाम शब्दों को वाक्य में प्रयोग करना है। शब्द है धनी, वह, नींबू, हम, तुम। इनमें से जो भी सर्वनाम शब्द है उन्हें छांटिए और उनके वाक्य बनाइए। ये ध्यान में रखिएगा कि ये सभी यानी कि पांचों के पांच शब्द सर्वनाम नहीं हैं। इसमें से कुछ ही शब्द जो सर्वनाम हैं उन्हें ढूंढकर उन पर वाक्य बनाइए। प्रश्न नंबर तीन, पाठ स्वतंत्रता की ओर का कौन सा पात्र आपको सबसे अच्छा लगा? चित्र बनाकर बताइए। इस पात्र के बारे में भी कुछ वाक्य लिखिए। तो सोचिए कि पाठ स्वतंत्रता की ओर में कौन-कौन से पात्र थे। पात्र यानी के लोग, कैरेक्टर जो उस कहानी में थे। कहानी में थे धनी, बिन्नी, बिंदा, धनी के मम्मी पापा और गांधी जी। तो आपको इस कहानी में सबसे अच्छा पात्र कौन सा लगा? आपको उसका चित्र बनाना है और चित्र में रंग भी कीजिएगा और आपको उस पात्र के बारे में कुछ वाक्य भी लिखने हैं। प्रश्न नंबर चार, सही वर्तनी वाले शब्द पर गोला लगाकर उसे वाक्य में प्रयोग कीजिए। पहली लाइन में आपको तीन शब्द दिए गए हैं, जिसमें से केवल एक ही शब्द है जो सही है, शुद्ध तरीके से लिखा गया है, बाकी दोनों शब्दों में कोई ना कोई गलती की गई है। तो शब्द है इस्तेमाल, इस्तेमाल, इस्तेमाल। तो इन तीनों शब्दों में से जो सही शब्द है वो ढूंढ दीजिए। दूसरी लाइन में, और अच्छा, जो शब्द आप ढूंढेंगे उस पर आपको वाक्य भी बनाना है। तो ये ध्यान में रखिएगा, आज की वर्कशीट में आपको चारों ही प्रश्नों में वाक्य बनाने हैं, तो भूलना नहीं। दूसरी लाइन में है स्वतंत्रता, स्वतंत्रता और स्वतंत्रता। तो आप इसमें से सही शब्द स्वतंत्रता जो है उसे ढूंढिए। तीसरी लाइन में है आश्रम, आश्रम और आश्रम।
तो आपका काम है सही शुद्ध शब्द को ढूंढना और उसको अलग से लिखकर उस पर वाक्य बनाना। अब आते हैं प्रश्न नंबर पाँच पर। नीचे लिखी पंक्तियों में आए कुछ शब्दों में बिंदु लगाना छूट गया है। क्या आप इन शब्दों में उपयुक्त स्थान पर बिंदु लगाने में हमारी मदद करेंगे? तो आपको मदद करनी है बिंदी लगाने में। आपने अनुस्वार और अनुनासिक पढ़ा था ना? तो याद कीजिए कहाँ पर बिंदी और कहाँ पर चंद्र बिंदी होती है। तो आपको नीचे दी गई कविता की चार लाइनों में सही शब्द पर बिंदी लगानी है। लाठी लेकर गाधी चल पड़े हैं दाढ़ी, दिलाने देश को स्वतंत्रता, तय करके लबा रास्ता। तो अब इसमें कुछ शब्द हैं जिसमें बिंदी थी, लेकिन इन्होंने नहीं लगाई तो वो बिंदी लगाने का काम आप करेंगे। तो ये है आपकी आज की वर्कशीट। आप इसे बहुत अच्छे से और सफ़ाई से कीजिएगा और राइटिंग पर आप ज़्यादा ध्यान दीजिएगा कि साफ़ सुथरी होनी चाहिए, जिससे कि वो आसानी से पढ़ी जा सके। हम मिलेंगे कल, तब तक के लिए धन्यवाद।